बाजार बंद कराने पहुँचे पालिका व पुलिसकर्मी, सोशल डिस्टेंसिंग व निर्धारित एडवाइजरी की पालना नहीं होने पर उठाया कदम। शहर के बाजारों में पिछले कुछ दिनों से उमड़ रही भीड़ व सोशल डिस्टेंसिंग की पालना नहीं होने के चलते शुक्रवार शाम प्रशासन भी हरकत में आ गया। शाम करीब साढ़े पाँच बजे अचानक पालिका कर्मियों का एक दल ने बाजारों में पहुंचकर दुकानों को बंद कराना शुरू कर दिया, जिससे कुछ देर बाजारों में अफरा तफरी का माहौल सा बन गया। कुछ देर बाद पुलिस कर्मियों का दल भी बाजारों में जा पहुँचा और दुकानें बंद कराने लगा। कुछ ही देर बाद शहर के सभी बाजारों में सन्नाटा पसर गया। वहीं दूसरी ओर तहसीलदार बद्री नारायण मीना ने बताया कि शहर के बाजारों में सोशल डिस्टेंसिंग की पालना नहीं होने के चलते यह कार्यवाही की गई है। शनिवार से बाजारों में सोशल डिस्टेंसिंग की पालना व निर्धारित एडवाइजरी की पालना पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। पुराने सिक्के मिलने की सूचना से मचा हड़कंप, मौके पर ग्रामीणों की जुटी भीड़। उपखंड के तालाब गाँव में एक खाली भूखंड पर निर्माण कार्य के लिए साफ सफाई के कार्य के दौरान पुराने सिक्के मिलने की सूचना से हड़कंप मच गया। घटना की जानकारी मिलने पर मौके पर सैकड़ों ग्रामीणों की भीड़ भी जमा हो गई। मामले की जानकारी देते हुए तहसीलदार बद्री नारायण मीना ने बताया कि तालाब गाँव में आबादी भूमि पर एक जने की खाली भूखंड पर निर्माण कराने के लिए वहाँ मौजूद बम्बूल व अन्य पेड़ों को हटाते हुए ट्रैक्टर से चाटी दिलाई थी, जिसके बाद वहाँ कुछ पुराने सिक्के मिलने की सूचना मिली तो मौके पर सैकड़ों ग्रामीणों की भीड़ जमा हो गई। मामले की जानकारी के मिलने पर मौके पर पुलिस व उपखंड प्रशासन व लालसोट पुलिस भी मौके पर पहुँची। इस दौरान एक ग्रामीणों ने उन्हें वहाँ मिला चांदी का एक पुराना सिक्का भी सौंपा। उन्होंने बताया कि मौके पर पुलिस जाब्ता तैनात कर दिया है और पुरातत्व विभाग को मामले की जानकारी दे दी गई है। लगातार दूसरे दिन टिड्डियों का हमला, दो दर्जन गाँवों में मचा रहा हड़कंप, पंद्रह किमी के फैलाव क्षेत्र में मंडराता रहा टिड्डी दल, किसानों को लाखों का नुकसान। क्षेत्र में शुक्रवार को लगातार दूसरे दिन भी टिड्डियों का हमला जारी रहा। शुक्रवार को क्षेत्र में जयपुर व सवाई माधोपुर जिलों से आए टिड्डियों के दो अलग अलग दलों ने प्रवेश करने के बाद करीब दो दर्जन से अधिक गांवों में जमकर कोहराम मचाया, जिससे ग्रामीणों में हड़कंप मचा रहा।
इस दौरान कई गांवों में टिड्डियों ने जगह जगह किसानों की फसलों को चौपट कर दिया और कृष्णपुरा, पट्टी सुल्तानपुरा गांवों में आंवलों के बगीचों को भी काफी नुकसान पहुंचाया, जिससे किसानों को लाखों रुपए का नुकसान होने का अनुमान है। लालसोट के सहायक कृषि अधिकारी राम खिलाड़ी मीना ने बताया कि शुक्रवार दोपहर को लालसोट क्षेत्र में जयपुर व सवाई माधोपुर जिलों से दो अलग अलग टिड्डी दलों ने प्रवेश किया। एक दल जयपुर के चाकसू क्षेत्र से प्रवेश करने के बाद श्यामपुरा कला, नालावास समेत कई गांवों से गुजरता हुआ रामगढ़ पचवारा क्षेत्र में जा पहुंचा। इसी दौरान दूसरा दल सवाई माधोपुर जिले से प्रवेश करने के बाद खटवा व देवली गांवों से गुजरता हुआ लालपुरा, बिहारीपुरा, गोलिया, खेमावास, सुंडा, लालसोट शहर में गंगापुर रोड पर उपखंड अधिकारी कार्यालय क्षेत्र, शाहपुरा, मुकंदपुरा, खेमावास, पकाधोरा, सूरतपुरा, कृष्णपुरा, बिलौना कला, श्यामपुरा खुर्द, कांकरिया, महारिया, सुंदरपुर एवं बगड़ी गांवों तक जा पहुंचा। बगड़ी व आसपास के गांवों तो यह टिड्डी करीब तीन घंटे तक मंडराते रहा, जिससे ग्रामीणों में हड़कंप मचा रहा। सहायक कृषि अधिकारी ने बताया कि यह टिड्डी दल अब तक आई टिड्डी दलों में सबसे अधिक बड़ा रहा। उन्होंने बताया कि इसी दौरान रामगढ़ पचवारा क्षेत्र तक पहुंचा टिड्डी दल भी हवा के रुख के चलते इसी दल से जा मिली, जिसके बाद तो हालात और भी भयावह हो गए और यह टिड्डी दल करीब पंद्रह किमी के फैलाव क्षेत्र में मंडराने लगा। हालात यहां तक जा पहुंचे कि आसमान में बादलों के बजाय जगह जगह टिड्डियों के झुंड ही नजर आने लगे। इस दौरान जगह जगह ग्रामीण जनवरी हाथों में बर्तन लेकर उन्होंने भगाने में भी जुटे रहे, लेकिन ग्रामीणों के प्रयास नाकाम साबित रहे और कई घटनाओं में पेड़ों व खेतों में बैठे टिड्डी दल ने पेड़ों की हरी पत्तियों व खेतों में फसलों को चौपट कर दिया। सहायक कृषि अधिकारी राम खिलाड़ी मीना ने बताया कि टिड्डी दल ने पट्टी सुल्तानपुरा व कृष्णपुरा गांवों में आंवले के बगीचों भी, भी जमकर तबाही मचाई। उन्होंने बताया कि विभाग के अधिकारी अपने अपने क्षेत्र में लगातार हालात पर निगाहें बनाए हुए हैं। रात्रि को जहां भी यह दल पड़ाव डालेगा, वहीं मशीनों से दवाओं का छिड़काव किया जाएगा। अधिकारियों की घोषणा के अनुसार पीड़ित परिवार को उचित मुआवजे की मांग, एसडीएम को दिया ज्ञापन। शहर की कृषि उपज मंडी में गत दिनों बिजली के कारण से एक जने की मौत के मामले में शुक्रवार को विभिन्न सामाजिक संगठनों के पदाधिकारियों ने उपखंड अधिकारी जेपी गुर्जर को एक ज्ञापन देकर घटना के दिन अधिकारियों द्वारा दिए गए आश्वासन के अनुसार पीड़ित परिजनों को सरकारी सहायता देने की मांग की है। ज्ञापन में बताया है कि गत 8 जून को फल सब्जी यार्ड में टीन शेड लगाने के दौरान कार्य कर रहे दिनेश कुमार सैनी की मौके पर बिजली के कारण से मौत हो गई थी, जिसके बाद मौके पर मृतक के परिजनों को विद्युत निगम से 5 लाख रुपए, कृषि उपज मंडी समिति से 2 लाख रुपए, मुख्यमंत्री सहायता कोष से 1 लाख रुपए, फल व सब्जी व्यापार संघ से 3 लाख रुपए, कृषि उपज मंडी व्यापार संघ से 2 लाख रुपए व मृतक के पुत्र को मंडी समिति में एम संविदा पर नौकरी देने की घोषणा उपखंड अधिकारी द्वारा परिजनों व वहां मौजूद आमजन से की थी।
जिसके बाद फल सब्जी व्यापार महासंघ की ओर से तीन लाख रुपए की सहायता दी जा चुकी है और मंडी समिति में मृतक के पुत्र को संविदा पर नौकरी भी देने की प्रक्रिया जारी है, जबकि व्यापार संघ, कृषि उपज मंडी व मुख्यमंत्री सहायता कोष की ओर से अब तक कोई सहायता राशि नहीं दी गई है। ज्ञापन में कहा है कि उक्त राशि पीड़ित परिवार को शीघ्र दी जाए, वरना मजबूरन आंदोलन करना पड़ेगा। ज्ञापन देने के दौरान LALSOT विकास मोर्चा अध्यक्ष शिवशंकर जोशी, भाजपा ओबीसी मोर्चा के जिला अध्यक्ष रतलाल सैनी, दिनेश जोशी, पदम फडकल्या, गिराज कौनला, भगवती लाल सैनी, हीरा लाल सैनी, गोपाल बलमाला, कमलेश सैनी, कमलदत्त सैनी, ब्रजमोहन सैनी, भागचंद सैनी, जयप्रकाश सैनी समेत कई जने भी मौजूद रहे।
फिर वो अखबार वाले वो फर्स्ट छापेंगे इसके अंदर।
आम आदमी पार्टी ने उपखंड अधिकारी को सौंपा मांग पत्र। आम आदमी पार्टी के पदाधिकारियों व कार्यकर्ताओं ने शुक्रवार को उपखंड अधिकारी जेपी गुर्जर को मुख्यमंत्री के नाम एक मांग पत्र सौंपा। आम आदमी पार्टी के प्रदेश कार्यकारिणी सदस्य रामअवतार जोरवाल ने बताया कि विधानसभा क्षेत्र में पार्टी द्वारा एक हस्ताक्षर अभियान चलाते हुए मुख्यमंत्री के नाम एक मांग पत्र पर सैकड़ों जनों ने हस्ताक्षर कराए थे। उन्होंने बताया कि मांग पत्र में, में कहा है कि कोरोना के चलते आम आदमी के रोजगार व धंधे पूरी तरह ठप हो चुके हैं। इसके बाद भी आम जनता को महंगे बिजली के बिल भेजे जा रहे हैं। रामअवतार जोरवाल ने बताया कि इस तरह का अभियान प्रदेश की सभी विधानसभाओं में चलाया गया है और जिसके बसद सामूहिक मांग पत्र मुख्यमंत्री के नाम उपखंड अधिकारी को सौंपा गया है। ज्ञापन देने के दौरान जिला अध्यक्ष दयानंद जांगिड़ समेत कई कार्यकर्ता भी मौजूद रहे।